स्टार प्लस के शो गुम है किसी के प्यार में सही पहुँच गई है विनायक का इलाज करने के लिए नाकपुर्ग जी है जैसा कि आप सब जानते हैं कि पत्र लेखा सही के सामने बहुत रोती गिलगडाती है कि वो किसी भी तरह चले और विनायक का इलाज करें वहीं दूसरी तरफ पहले तो सही मना कर देती है क्योंकि वो चवान निवास चवान निवास के लोगों से दुबारा मिलना नहीं चाती और वो अपनी जिंदगी में सभी के साथ बहुत खुश है लेकिन पत्रलेखा को रोता हुआ देखते और पत्रलेखा के बार-बार कहने पर कि उसे विनायक के पैरों का ठीक होने के लिए सिर्फ उसी पर भरोसा है ये बात बार-बार समझाते हुए सही आखिर उसकी बात मान लेती है वहीं दूसरा सही पहुँच जाती है हस्पिटल जहां विराट उसको देखकर काफी नराज होता है लेकिन पत्रलेखा के समझाने पर विराट भी समझ जाता है वहीं दूसरी तरफ अश्वनी जिसको सही से काफी emotional attachment था उसे ये राज बताती है कि आखिर विराट ने पत्रलेखा से शादी क्यों की थी सही के सामने विराट और पत्रलेखा की शादी के राज के साथ साथ ये बात भी आ जाती है कि सही और विराट का रिष्टा आज भी वैसा ही है क्योंकि विराट ने पत्रलेखा को अपनी बीवी माना ही नहीं है सिर्फ पेपर पे साइन करके उसको बीवी का दिकार दिया है लेकिन बीवी के सारे हक अभी तक विराट ने पत्रलेखा को नहीं दिये सही ये बात जानकर काफी हैरान हो जाती है हाला कि अभी ऐसा कोई कदम सही नहीं उठाएगी जिसके चलते विराट और पत्रलेखा के रिष्टे में दरार आ जाए लेकिन देखना काफी दिल्चस्प होगा कि सही की मौचुदूत्री से विराट और पत्रलेखा का रिष्टा किस अंजाम पे पहुंचता है इसी तरह एपिसोड में आगे जानने के लिए आप बने रही है हमारे साथ